इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है WeVPN ने। अभी साइबर मंडे डील चल रही है, जहां पे अगर आप दो साल वाला प्लान लेते हो तो 77% ऑफ मिल रहा है आपको। उसके साथ ही एक्स्ट्रा थ्री मंथ्स जो है वो भी बिल्कुल फ्री मिलेंगे इस सर्विस के साथ। तो अगर आप लेना चाहते हो one of the best VPN अपने लिए तो आप ले सकते हो WeVPN का सब्सक्रिप्शन आज ही। और अगर आप लेना चाहते हो WeVPN तो डिस्क्रिप्शन के अंदर पहला लिंक आपको मिल जाएगा। और अब कंटिन्यू करते हैं अपनी वीडियो। हाँ जी मेरी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप सब क्या है? होप एकदम मजे में हो गया आप सब। आज आपके लिए लेके आया हूँ galaxy के Z Flip 3 5G phone की Unboxing. और इससे पहले Z Fold 3 जो है वो मैंने यूज़ किया था, जो कि बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था और काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव फ़ोन था। बट Z Flip 3 जो 5G वाला मॉडल है, ब्लैक फ्राइडे सेल के अंदर मुझे मिल गया सिर्फ एंड सिर्फ 499 यूएस डॉलर्स का। और उसके साथ साथ ही मुझे ये जो ईयरबड्स हैं ये भी फ्री मिल गए। तो कमाल ही हो गया ये जो पैकेज है। वराइजन के ऊपर ये स्कीम थी कि आप वराइजन के ऊपर अगर जाते हो या फिर अपग्रेड करते हो तो 499 का ये फ़ोन मिल रहा था और इसके साथ मिल रहे थे galaxy बड्स 2। तो मैंने फ़ायदा उठाया मौके का और आधे प्राइस में galaxy का Z Flip 3 मुझे मिल गया। तो अब इस फ़ोन को मैं डेफिनेटली यूज़ करने वाला हूँ, सेकेंडरी फ़ोन ये मेरा रहेगा। और ये जो फ़ोन है काफ़ी छोटा फॉर्म फैक्टर है, तो इसको यूज़ करने का मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था बट मौका नहीं लग रहा था। बट सेल जब आई तो मैंने सोचा ये परफेक्ट टाइम है और अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। सबसे पहले अगर बॉक्स की बात करूँ तो सिंपल सा बॉक्स है, Z ऊपर ही आपको दिख रहा है क्योंकि Z Flip 3 है मॉडल। 5G यहाँ पे मिल जाता है और वन ट्वेंटी एट जी बी वाला वर्जन मेरे पास है। इसके अलावा टू फिफ्टी सिक्स जी बी भी आपको मिल जाएगा। अगर मैं रेगुलर प्राइस की बात करूँ यूएस की तो nine hundred and ninety nine U S dollars का ये मिलता है। बैक में कुछ भी नहीं, दो टेप हैं जो हमें कट करनी है तो कर देते हैं और निकालते हैं फ़ोन को बाहर, क्योंकि इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और हाँ, अगर आप यूएस में हो और ये galaxy बड्स 2 लेना चाहते हो तो आप मुझे डीएम कर सकते हो। India में नहीं भेज सकता, पाकिस्तान में नहीं भेज सकता, सिर्फ अगर आप अमेरिका में हो और अगर आपको ये वाले ईयरबड्स चाहिए, एक अच्छी डील चाहिए तो डीएम करो, आपको जो galaxy बड्स 2 हैं मैं भेज दूंगा। और अब बॉक्स खोलते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। 1 2 एंड 3। यहाँ पे है हमारा Z Flip 3 5G phone. वो <laughs> क्या बात है, इसको अभी थोड़ी देर के लिए यहाँ रख देते हैं। और बॉक्स आपने देखा होगा काफ़ी पतला बॉक्स है, क्योंकि यहाँ पे चार्जर हमें नहीं मिलता है, चार्जर आपको अलग से लेना पड़ेगा जैसा सारे ही फ़ोन्स के साथ हो रहा है आजकल। यहाँ पे है USB C to USB C cable आपके फ़ोन को चार्ज करने के लिए। उसके अलावा कुछ भी नहीं, कुछ प्रोडक्ट मैनुअल्स और क्या है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे। और है सिम इजेक्टर टूल। तो ये तो हो गया बॉक्स का कॉन्टेंट। अब इस सबको साइड रखते हैं। अब रैपर निकालते हैं Z Flip 3 5G के ऊपर से। फोल्डिंग फ़ोन है ये और क्रीज यहाँ पे मुझे नहीं दिख रही है। जो Z Fold 3 था वहाँ पे क्रीज बहुत ज़्यादा चमक रही थी। तो अब सबसे पहले रैपर निकालते हैं।
और यहाँ पे है ब्लैक कलर में। इसके अलावा बहुत सारे कलर्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। और Z Flip 3 में आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस है कस्टमाइजेशन के। और सबसे पहले अगर क्रीज की बात करूँ तो क्रीज आपको बीच में ही चमक रही होगी क्योंकि फोल्डेबल फ़ोन है और अभी अर्ली स्टेजेस पे है फोल्डेबल्स, तो ये जो क्रीज है काफ़ी विजिबल रहती है और स्क्रोलिंग के टाइम पे डेफिनेटली ये जो बम्प है ये फील होगा ही होगा। फोल्ड करें अगर इसको तो आप देख सकते हो बहुत ही छोटा सा ये फ़ोन हो जाता है। और अगर इस तरीके से करें तो थोड़ा सा थिक ज़रूर है। और अगर इसको मैं कंपेयर करूं तो ये है थर्टीन प्रो मैक्स, इधर पे है हमारा Z Flip 3। तो जब फोल्डेबल स्टेज में रहता है तो बहुत ही छोटा सा फ़ोन है। थिकनेस की अगर बात करो तो आप देख सकते हो थिकनेस है आपके सामने। अभी इसको रख देते हैं साइड में। तो ये है अपना Z Fold 3 phone. और अब अगर मैं इसकी बात करूं क्या क्या हमें इस फ़ोन के अंदर मिल जाता है, तो बैक में हमें दो कैमरास मिल रहे हैं, ultra wide and wide angle lens, 12 megapixel resolution वाले, नीचे हमें फ्लैश दिख रही है। और ये जो कवर डिस्प्ले है ये है 1.9 इंचेस का। अगर मैं मेन डिस्प्ले की बात करूं तो यहाँ पे हमें स्क्रीन मिल जाती है 6.7 इंचेस की, 426 ppi वाली। तो काफी ब्राइट स्क्रीन ये रहने वाली है। छोटा सा फोन है, थिक जरूर है, बट इसका मजा ही अपना है। जो पहले आते थे ना फोन जिसको ऐसे खोल के बात करते थे, वो जो फील है वो मैं इस फोन से लेने वाला हूँ। स्क्रीन के बाद अगर बात करें बटन्स की तो, तो राइट साइड में हमें वॉल्यूम की मिल रही है और उसके नीचे ही है आपका power button, lock unlock button, और आपका जो पावर बटन है इसके अंदर ही आपका फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको मिल जाएगा। टॉप की बात करें तो टॉप में हमें एक माइक दिख रहा है। बॉटम में आ जाएं तो बॉटम में हमें स्पीकर दिख रहा है, यूएसबी सी पोर्ट आपके फोन को चार्ज करने के लिए, और बॉटम में है दो दो माइक्रोफोन्स बेटर कॉल क्वालिटी के लिए। लेफ्ट साइड की बात करें तो लेफ्ट साइड में ये जो आपको ब्लैक कलर का दिख रहा है ये है आपका 5G antenna MM wave वाला, और उसके ऊपर है आपका सिम ट्रे। और फ्रंट में हमें कैमरा मिल रहा है 10 मेगापिक्सल वाला, और स्पीकर ग्रिल जो है वो आपको कैमरा के बिल्कुल ऊपर ही दिख रहा होगा। 10 मेगापिक्सल का कैमरा एक बार फिर से मैं बता देता हूँ। और यहाँ पे अगर कलर्स की मैं बात करूँ तो नीचे की साइड पूरा मैट है, ऊपर आपको ग्लॉस ब्लैक कलर मिल रहा है स्क्रीन के अंदर। तो फोन देखने में काफी अच्छा है। इसके अलावा काफी सारे कलर्स हैं जैसे मैंने कहा। तो अब फोन को सेटअप कर लेते हैं फटाफट से। तो अभी जो मैं प्लान कर रहा हूँ वो सिर्फ Unboxing और मेरा फर्स्ट इंप्रेशन वाली वीडियो ही है, बट अगर आप लोग डिमांड करोगे और ये वीडियो को आप लोग प्यार दोगे तो डेफिनेटली मैं इसका सेकंड पार्ट भी बनाऊंगा, फुल रिव्यू अपना लेके आऊंगा। तो आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। अगर रिव्यू चाहते हो तो कमेंट जरूर करो। और अब मैं फटाफट से कर लेता हूँ सेटअप। फोन जो है सेटअप कर लिया है, और जैसा मैंने कहा साइड में ये जो बटन है ये है आपका फिंगरप्रिंट स्कैनर। तो चेक कर लेते हैं कितना तेज है। तो देख रहे हो लॉक है अभी फोन। अब एक बार फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है चेक करते हैं। वाह सही है। ये जो पावर बटन के अंदर फिंगरप्रिंट रीडर रहता है ना, ये मुझे हमेशा से पसंद है अंडर डिस्प्ले के कंपैरिजन में। और अब अगर मैं इसके प्रोसेसर की बात करूं तो यहाँ पे हमें स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर मिल जाता है with five G, eight G B RAM है, और यहाँ पे thirty three hundred M H की बैटरी है। और जितना मैंने रिव्यूज वगैरह देखे हैं सबका कहना है कि जो बैटरी लाइफ है वो इतनी अच्छी नहीं है इस फोन की। तो जब मैं टेस्ट करूंगा तभी मैं आपको बता सकता हूँ। उसके अलावा यहाँ पे हमें पहली बार Z Fold 3 and, and Z Flip 3 के अंदर I P X eight water resistance rating मिल रही है। तो डेढ़ मीटर पानी के अंदर तीस मिनट तक अगर आपका फोन रहता है तो samsung का क्लेम है कि कुछ नहीं होगा, बट यहाँ पे डस्ट रेजिस्टेंस नहीं मिलती है आपको।
और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, इस बार जो हमारा Z Flip 3 है 5G वाला, यहाँ पे हमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, जो कि अडेप्टिव रिफ्रेश रेट है। आपकी नीड्स के हिसाब से जो रिफ्रेश रेट है वो चेंज होता रहेगा और आप 60 हर्ट्ज पे भी इसको सेट कर सकते हो अगर करना चाहो। अब आ जाते हैं फ्रंट स्क्रीन के ऊपर, यानी कि कवर डिस्प्ले के ऊपर। तो यहाँ पे 1.9 इंच का डिस्प्ले हमें मिलता है, जहाँ पे आपको टाइम तो दिखेगा दिखेगा, उसके अलावा डेट, बैटरी स्टेटस। बट अगर आप स्वाइप करते हो तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं जिनको आप कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो First Impressions की अगर मैं बात करूँ तो मुझे तो अच्छा ही लगा है अभी तक फ़ोन, और सबसे ज़्यादा ये जो पार्ट है ओपन एंड क्लोज वाला, ये बहुत ही सेटिस्फाइंग रहता है फोल्डेबल फ़ोन्स के बारे में। इससे पहले Z Fold लिया था, वो काफ़ी बड़ा था, बट अब इसको मैं डेली यूज़ करूंगा एज ए सेकेंडरी फ़ोन। अब आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा, अगर आप लोग कहोगे तो रिव्यू लेके आऊँगा और अगर नहीं कहोगे तो नहीं आएगा रिव्यू। बाकी आप ये बताओ ये वीडियो कैसी लगी और कैसा लगा आपको ये वाला फ़ोन। मैं भी आप सबकी तरह एक बहुत बड़ा आईफोन फ़ैन हूँ, बट मुझे एंड्रॉयड भी चाहिए रहता है और फोल्डेबल जो है इस पर काफ़ी टाइम से मेरी नज़र थी और जब एक अच्छी डील मिली तो मैंने ले ली। और ये थी मेरी वीडियो samsung के Z Flip 3 5G के ऊपर। आप बताओ वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करो, शेयर करो और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करो। अब इसी नोट के साथ वीडियो को करता हूँ ख़त्म। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।